हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। दोस्तों आप सभी लोग को यहाँ पे Bihar daroga का प्रैक्टिस सेट कराया जा रहा है जो कि Polity का है। इसमें आपको टोटल सौ क्वेश्चन दिया जाएगा जो कि एग्जाम के देखा जाए तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण ये प्रश्न आपका बन जाता है। तो चलिए हम एक एक क्वेश्चन को अच्छे से देखेंगे ताकि आपका यहाँ पे अच्छे से क्लियर हो पाए चीज़ें को। तो आज का पहला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के अंतर्गत कितने प्रकार के आपातकालीन की सोच है, चलिए बताइएगा। इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तीन प्रकार के यहाँ पे आपातकाल की सोच किया गया है। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय आपातकाल में लोकसभा की अवधि पूछा गया है। राष्ट्रीय आपातकाल में लोकसभा की अवधि पर देखा जाए तो आपको यहाँ पे आपातकाल की समाप्ति तक बढ़ाई जा सकती है, लेकिन एक समय में केवल एक वर्ष के लिए ही बढ़ाई जा सकती है। तो इस प्रकार से इसका आंसर आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति शासन अधिकतम लगाया जा सकता है कितने वर्ष तक या फिर कितने माह तक? तो इसका आंसर देखा जाए तो आपका क्या होगा बताइएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी तीन वर्ष हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन सर्वप्रथम कहाँ लागू किया गया था? तो ऑप्शन आप यहाँ पे देख लीजिए, इसका ऑप्शन कुछ इस प्रकार से दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का देखा जाए तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पेप्सू हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि आपातकाल में किसी राज्य विधानसभा की अवधि बढ़ाई जा सकती है किसके द्वारा? तो ये जो अवधि है ये संसद के द्वारा बढ़ाई जा सकती है। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। कहता है कि सामान्य रूप में भारत में प्रति पाँच वर्ष बाद वित्त आयोग की नियुक्ति की जाती है किसके लिए? तो ये किया जाता है केंद्रीय अनुदान और संघ के राज्य राजस्व में राज्यों का अंश निर्धारित करने के लिए। ऑप्शन आपका यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे। कहता है कि निम्न, एक सेकेंड थोड़ा सा अच्छे से देखेंगे हम इसमें। निम्न में से किस एक की सिफारिशों के आधार पर संघ एवं राज्यों के बीच वित्तीय वितरण होता है, बताइएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वित्त आयोग आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत में केंद्र राज्य वित्तीय संबंध किसकी संस्तुति के आ, किसकी संस्तुति से निर्धारित होते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, वित्त आयोग की। क्या हो जाएगा? वित्त आयोग की। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राधिकरण केंद्र की समेकित निधि से राज्य को राजस्व की सहायता हेतु अनुदान देने वाले सिद्धांतों की अनुशंसा करता है? चलिए बताइए इसका नाइन का सही आंसर क्या होगा? देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वित्त आयोग आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है, क्वेश्चन नंबर टेन देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन केंद्र और राज्यों में राजस्व बंटवारे के लिए मापदंडों की अनुशंसा करता है?
तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वित्त आयोग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वित्त आयोग। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है कि वित्त आयोग का मुख्य कार्य पूछा गया है। वित्त आयोग का मुख्य कार्य देखा जाए तो केंद्रीय करों में राज्यों के भाग तथा केंद्र द्वारा राज्यों के लिए दी जाने वाली वित्तीय सहायता के सिद्धांत निर्धारित करना। इस प्रकार से आंसर आपका यहाँ पे ए उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि वित्त आयोग राष्ट्रपति को संस्तुति भेजने में मुख्य रूप से संबंधित है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ए और बी दोनों, यानी राज्यों को दिए जाने वाले अनुदान के सिद्धांत से, और बी कहता है कि राज्यों एवं केंद्र के बीच करों के बंटवारों से। तो इस प्रकार से इसका आंसर आपका डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत में वित्तीय आयोग का कार्य नहीं है? वित्त आयोग का कार्य नहीं है। तो सही आंसर हो जाएगा तेरह का ऑप्शन डी, व्यापार कर का विभाजन। याद रखिएगा डी आपका सही आंसर हो जाएगा। भारत में संघीय वित्त आयोग का संबंध रखता है। भारत में संघीय वित्त आयोग का संबंध रखता है, तो इसका आंसर देखा जाए चौदह का, तो ऑप्शन आपका यहाँ पे बी हो जाएगा, राज्य एवं केंद्र के बीच वित्त से। ऑप्शन आपका यहाँ पे चौदह का बी सही आंसर हो जाएगा। केंद्र एवं राज्य के बीच वित्तीय विवादों के निपटारे हेतु मुख्य एजेंसी है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वित्त आयोग। क्या हो जाएगा? वित्त आयोग। अगला प्रश्न है, केंद्र व राज्यों के मध्य वित्त का बंटवारा किसकी सिफारिश पर होता है? किसके सिफारिश पर यह होता है? चलिए बताइएगा। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी वित्त आयोग। क्या हो जाएगा? वित्त आयोग। अगला प्रश्न है कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन, बताइए, कमेंट करके बताइएगा पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है। अगला प्रश्न है कि संविधान लागू होने के पश्चात अब तक कितने वित्त आयोग बनाए जा चुके हैं? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पंद्रह। क्या हो जाएगा? पंद्रह। चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष पूछा गया है तो आपका सी रंगराज हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे उन्नीस का, एक सेकेंड, वाई भी रेडी होगा ना, चौदहवें पूछा गया है तो उन्नीस का आपका यहाँ पे डी उत्तर होगा। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है ट्वेंटी का कि निम्नलिखित में से कौन वित्त आयोग द्वारा वित्त आयोग द्वारा की गई प्रत्येक सिफारिश को संसद के प्रत्येक सदन में सक्षम रखवाएगा? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए भारत का राष्ट्रपति। क्या हो जाएगा? भारत का राष्ट्रपति। अगला प्रश्न है कि वित्त आयोग का गठन किया जाता है, जो वित्त आयोग का गठन किया जाता है पांच वर्षों की अवधि के लिए किया जाता है। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि वित्त आयोग का एक चेयरमैन होता है और वित्त आयोग का एक चेयरमैन होता है और चार अन्य सदस्य होते हैं। ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि योजना आयोग की स्थापना कब हुआ था? योजना आयोग का जो स्थापना है ये आपका कब हुआ था? तो ये आपका तेईस का देखा जाए तो आपका आ, क्या दिया है आंसर, तेईस का ऑप्शन बी हो जाएगा पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि योजना आयोग की स्थापना की गई थी। योजना आयोग की जो स्थापना किया गया था संघीय मंत्रिपरिषद द्वारा एक विशेष प्रस्ताव पारित करने के लिए किया गया था। ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन संविधानेतर संस्था है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी योजना आयोग। इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो ये आपके प्रधानमंत्री होते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक संवैधानिक निकाय नहीं है? संवैधानिक निकाय नहीं है, ये आपका प्रश्न पूछा गया है। तो आंसर आपका सी हो जाएगा योजना आयोग। क्या हो जाएगा? छब्बीस का आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक संविधान का अंग नहीं है? कौन सा एक संविधान का अंग नहीं है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी योजना आयोग। क्या हो जाएगा? योजना आयोग। अगला प्रश्न है कि भारत के योजना आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? भारत का योजना आयोग का जो प्रथम अध्यक्ष पूछा गया है तो वैसे तो प्रधानमंत्री ही होते हैं, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो अभी मैंने आपको बताया कि योजना आयोग का जो अध्यक्ष होता है वो प्रधानमंत्री होता है, तो इस टाइम देखा जाए तो नरेंद्र मोदी हैं। ठीक है। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? इसी को बदल करके चेंज कर दिया गया है, तो आप सब लोग याद रखिएगा प्रधानमंत्री हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि योजना आयोग के उपाध्यक्ष को भारत सरकार के आ, सरकारी वरीयता क्रम से महत्व का दर्जा दिया गया है। महत्व का दर्जा दिया गया है, तो सही आंसर थर्टी वन का ऑप्शन ए हो जाएगा, भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री के समान। ऑप्शन आपका यहाँ पे ए उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय विकास परिषद का मुख्य संबंध पूछा गया है। राष्ट्रीय विकास परिषद का मुख्य संबंध पूछा गया है, तो सही आंसर आपका ए हो जाएगा पंचवर्षीय योजनाओं के अनुमोदन से। ऑप्शन आपका थर्टी टू का ए सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय विकास परिषद के सचिव के रूप में भूमिका कौन निभाता है? भूमिका कौन निभाता है? तो आप सभी लोग याद रखिएगा सचिव और योजना आयोग हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन योजना आयोग तथा राज्य सरकारों के बीच समन्वयकर्ता का कार्य करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राष्ट्रीय विकास परिषद हो जाएगा। क्या हो जाएगा? राष्ट्रीय विकास परिषद हो जाएगा। राष्ट्रीय विकास परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? राष्ट्रीय विकास परिषद का जो अध्यक्षता है वो कौन करता है? तो ये करता है भारत का प्रधानमंत्री। क्या हो जाएगा? भारत का प्रधानमंत्री। अगला प्रश्न है कि भारत में लोकपाल एवं लोकायुक्त की स्थापना का सुझाव दिया था किसने?
ये सुझाव जो है किसके द्वारा दिया गया था? तो ये दिया गया था प्रशासनिक सुधार आयोग ने ये दिया था। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि संसद में पहला लोकपाल विधेयक कब रखा गया था? संसद में पहला लोकपाल विधेयक जो है ये कब रखा गया था? तो ये रखा गया था उन्नीस सौ अड़सठ में, 1968 में। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश का कौन सा आयुक्त अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत करता है? प्रतिवेदन प्रस्तुत करता है तो 38 का सही आंसर करिएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राज्यपाल को। क्या हो जाएगा? राज्यपाल को। अगला प्रश्न है कि 2011 में लोकायुक्त विधेयक पारित करने वाला प्रथम भारतीय राज्य पूछा गया है। प्रथम भारतीय राज्य पूछा गया है तो 39 का सही आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा, उत्तराखंड। क्या हो जाएगा? उत्तराखंड आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि उस समिति का नाम क्या है जिसने राजनीतिज्ञों व अपराधियों के गठबंधन की जांच की वह रिपोर्ट दिया था? तो सही आंसर आपका यहाँ पे 40 का देखा जाए तो आपका बोहरा समिति हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारतीय प्रशासनिक सेवा और भारतीय पुलिस सेवा को समाप्त करने की सिफारिश किसने किया था? तो ये किया गया था राजमन्नार आयोग के द्वारा। ऑप्शन आपका यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा यानी कौन एक इस आयोग का अध्यक्ष बन सकता है? तो सही आंसर देखा जाए तो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, केवल भारत का कोई सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश। ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी एक संवैधानिक संस्था नहीं है? इसमें पूछा गया है कौन सा एक है जो संवैधानिक संस्था नहीं है, तो मानवाधिकार आयोग हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे 43 का ए उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है कि स्वर्ण सिंह समिति ने जिस प्रश्न का, जिस प्रश्न पर विचार किया था वो आपका पूछा गया है, स्वर्ण सिंह समिति। तो देखिए इसका उत्तर याद रखिएगा, मूल अधिकारों की तुलना में निदेशक तत्वों का अग्रता। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? 45 का सही आंसर देखा जाए तो सही आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा, राज्यपाल। क्या हो जाएगा? राज्यपाल। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोक सेवा आयोग के सदस्य को हटाया जा सकता है? तो सही आंसर आपका सी हो जाएगा 317। क्या हो जाएगा? 317। अगला प्रश्न है कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की प्रथम महिला अध्यक्ष का नाम पूछा गया है। यहाँ पर नाम पूछा गया है तो बताइएगा इसका नाम क्या होगा। तो देखिए इसका आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा, रोज एम मैथ्यू। क्या हो जाएगा? रोज एम मैथ्यू आपका सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के व्यय की व्यय किस निधि पर भारतीय होते हैं, सॉरी भारित होते हैं? 48 का आंसर क्या होगा? तो आप सभी लोग याद रखिएगा ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, राज्य की संचित निधि पर।
अगला प्रश्न है कि भारत में पहली बार लोक सेवा आयोग की स्थापना जिस अधिनियम से हुई वह कौन सा था? वह कौन सा अधिनियम था भारत में लोक सेवा आयोग पूछा गया है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1990, आप इसको याद रखिएगा 1919। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस एक की परिस्थिति अन्य तीनों से भिन्न है? तो सही आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। क्या हो जाएगा? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान किस अनुच्छेद में विभिन्न राज्यों से संबंधित विशिष्ट प्रावधान का उल्लेख किया गया है? तो सही आंसर आपका अनुच्छेद 371 हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत के संविधान के अनुच्छेद 371 ख में निम्न राज्य या फिर राज्यों में से किसके लिए विशेष उपबंध प्रावधानित किया गया है? चलिए बताइए। बावन का सही आंसर आपका असम हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित राज्यों में से किसके लिए संविधान के अनुच्छेद 371 के अंतर्गत विशेष प्रावधान किया गया है? विशेष प्रावधान किया गया है तो आपका महाराष्ट्र तथा गुजरात हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या है कि भारतीय संविधान में किसी राज्य को विशेष राज्य का दर्जा देने का अभिप्राय है? चलिए बताइए। 54 का सही आंसर आपका यहाँ पे क्या होगा? तो देखिए इसका आंसर आपका राज्य का अलग संविधान हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जम्मू एवं कश्मीर का राज्यपाल पदनाम कब, जो पदनाम कब बदल करके लेफ्टिनेंट गवर्नर कर दिया गया है? उसका पद नाम था, यानी पद का नाम, पद का नाम बदल करके लेफ्टिनेंट गवर्नर कर दिया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 2019 में। अगला प्रश्न क्या है, इसको अच्छे देखिएगा कि भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की पदावधि क्या है? देखिए छः वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष की आयु तक जो पहले हो जाए, आंसर आपका यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मुख्य चुनाव आयुक्त को पदच्युत किया जा सकता है किसके द्वारा? तो सत्तावन का सही आंसर हो जाएगा संसद के दोनों सदनों के सदस्यों को दो बटा तीन बहुमत से प्रमाणित कदाचार के आधार पर ही उसको पदच्युत किया जा सकता है। ऑप्शन आपका सत्तावन का यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को कितने, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को नियुक्ति किया जाता है किसके द्वारा? तो इसका उत्तर आप सब लोग याद रखिएगा। अंठावन का उत्तर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा बताइएगा, तो आपका राष्ट्रपति द्वारा, ऑप्शन आपका सी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत का संविधान निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत एक निर्वाचन आयोग का प्रावधान करता है? निर्वाचन आयोग का प्रावधान करता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी अनुच्छेद 324 के अंतर्गत।
अगला प्रश्न है कि निम्नांकित कार्यों में से कौन एक कार्य भारत के निर्वाचन आयोग से संबंधित नहीं है? तो सही आंसर आपका डी हो जाएगा, विधानमंडलों के चुनाव के लिए उचित प्रावधान करना। ऑप्शन आपका डी सही आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति का चुनाव निम्न में से किसके द्वारा संचालित किया जाता है? राष्ट्रपति का चुनाव किसके द्वारा संचालित किया जाता है? तो आंसर आपका डी हो जाएगा, भारत के निर्वाचन आयोग के द्वारा। क्या हो जाएगा? भारत के निर्वाचन आयोग के द्वारा। निम्न में से किसका संबंध चुनाव आयोग से नहीं है? निम्न में से किसका संबंध चुनाव आयोग से नहीं है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, चुनाव की अधिसूचना जारी करना। क्या हो जाएगा? चुनाव की अधिसूचना जारी करना। अगला प्रश्न है कि सांसदों की अयोग्यता संबंधित विवाद पर कौन निर्णय देता है? तो सही आंसर आपका डी हो जाएगा, निर्वाचन आयोग के परामर्श से राष्ट्रपति। आप सब लोग याद रखिएगा, डी आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या कहता है कि यदि किसी राज्य विधानसभा के निर्वाचन में निर्वाचित घोषित होने वाला प्रत्याशी अपनी निश्चित राशि यानी जमानत राशि खो देता है तो उसका अर्थ क्या होता है? देखिए, उसका अर्थ यही सीधा सा होता है कि निर्वाचन लड़ने यानी निर्वाचन लड़ने वाले प्रत्याशी की संख्या बहुत अधिक थी। ऑप्शन आपका यहाँ पे चौंसठ का देखा जाए तो डी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि न्यायालय द्वारा अपराधी घोषित किए गए व्यक्ति को चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य करार देने का निर्णय किया जाता है किसके द्वारा? तो ये किया जाता है संसद के द्वारा। किसका हो जाएगा? संसद के द्वारा। भारत में मताधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी विधिक अधिकार एक अधिनियम के अंतर्गत। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि नवयुवकों द्वारा 18 वर्ष की आयु पर मताधिकार का पहली बार प्रयोग किया गया आम चुनाव में, यानी कौन से चुनाव में? तो आप सब लोग याद रखिएगा 67 का सही आंसर आपका यहाँ पे उन्नीस सौ नवासी हो जाएगा। ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा। केंद्र और राज्यों की व्यवस्थापिका के लिए मतदान की न्यूनतम उम्र सीमा 21 वर्ष से घटा करके 18 वर्ष कर दिया गया है। तो इस प्रकार से आप सभी को पता ही होगा, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इकसठवां संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ नवासी में हुआ था। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान का इकसठवां संशोधन निम्नांकित है, ये किससे संबंधित है? तो आप सभी को मैंने अभी बताया, सिक्सटी नाइन का सही आंसर हो जाएगा मतदाता की आयु घटा करके पहले इक्कीस था, अब अठारह वर्ष कर दिया गया है। अगला प्रश्न है कि दिनेश गोस्वामी समिति ने सिफारिश की थी। दिनेश गोस्वामी समिति ने सिफारिश किया था लोकसभा के चुनाव के सरकारी निधियन करने के लिए। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध किससे है? दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध देखा जाए तो निर्वाचन सुधारों से है। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि उस देश में अनुपातित प्रतिनिधित्व आवश्यक नहीं है जहां जहां पर देखा जाए तो 72 का सही आंसर आपका बी हो जाएगा, द्विदलीय प्रणाली विकसित हुई है। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निर्वाचन आयोग को तीन सदस्यीय आयोग किस वर्ष से बनाया गया था?
तो ये बनाया गया था उन्नीस सौ नवासी में। ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा चुनाव निर्वाचन आयोग द्वारा संपादित नहीं किया जाता है? तो ये 74 का देखा जाए तो आपका उत्तर हो जाएगा स्थानीय निकायों का। क्या हो जाएगा? स्थानीय निकायों का आपका यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। भारत में कोई भी राजनीतिक दल राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त कर सकता है यदि वह राज्य स्तर का दल है कम से कम। तो कम से कम 75 का सही आंसर आप सभी लोग याद रखिएगा, चार राज्यों में है तभी वो राज्य दल घोषित हो सकता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्रीय राजनीतिक दल है? निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्रीय राजनीतिक दल है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी अकाली दल। क्या हो जाएगा? अकाली दल। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक दल राष्ट्रीय राजनीतिक दल नहीं है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option C Telugu Desam. Telugu Desam. Independent Labour Party का संस्थापक कौन था? तो आप सब लोग याद रखिएगा बी आर अंबेडकर हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या फिर क्षेत्रीय दल का दर्जा देने का अधिकार किसको है? तो ये अधिकार देखा जाए तो ये आपका चुनाव आयोग के पास है। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 80 देखेंगे। इसमें कहता है कि आंतरिक दलीय लोकतंत्र का उपयोग होता है। आंतरिक दलीय लोकतंत्र का उपयोग होता है तो ये आपका उपयोग होता है दल का आंतरिक चुनाव को दल के पदाधिकारियों के चयन हेतु समय समय पदों समय समय पर होना। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि दल बदल निरोधक अधिनियम किस तिथि को पारित हुआ, वह कौन सी है? तो वह कौन सा है? तो यह आपका 30 फरवरी उन्नीस सौ पचासी हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे सॉरी 30 मार्च दिया गया, 30 मार्च उन्नीस सौ पचासी। अगला प्रश्न क्या है, निम्नांकित में से कौन एक दल बदल कानून विरोध से आच्छादित नहीं है? तो 82 का सही आंसर देखा जाए तो आपका किसी दल में विभिन्न चरणों में बड़े पैमाने पर दल बदल। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि राजनीतिक दलों को संवैधानिक मान्यता प्रथम बार कब मिली थी? तो प्रथम बार पूछा गया तो ये उन्नीस सौ पचासी में मिला था। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि दल परिवर्तन विरोधी विधि को किस राज्य में उन्नीस सौ नवासी में ही अधिनियम मत सॉरी अधिनियमित कर दिया गया था? उन्नीस सौ उन्यासी लिखा गया है। तो 84 का सही आंसर आपका यहाँ पे जम्मू एवं कश्मीर हो जाएगा। ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा आधिकारिक तौर पर एक राजनीतिक दल अथवा राजनीतिक दलों के गठबंधन को विपक्ष की मान्यता देने हेतु कम से कम होने चाहिए। तो कम से कम होने चाहिए तो आप सभी लोग याद रखिएगा पचपन सदस्य होने चाहिए तभी आप यहाँ पे हो सकता है।
अगला प्रश्न है, कामराज योजना का उद्देश्य क्या था? कामराज योजना का उद्देश्य पूछा गया है तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को जीवंत बनाना। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न विधेयकों में से किस एक का भारतीय संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग विशेष बहुमत से पारित होना आवश्यक है? तो 87 का सही आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन, याद रखिएगा क्या हो जाएगा बताइएगा, तो आपका डी हो जाएगा, संविधान संशोधन विधेयक हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा। भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत संशोधन किया जा सकता है? तो यह आपका किया जा सकता है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के द्वारा। क्या हो जाएगा? तीन सौ अड़सठ के द्वारा। ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। भारतीय संविधान में संशोधन के लिए विधेयक लाया जा सकता है, ये विधेयक लाया जा सकता है, आप सब लोग याद रखिएगा, या तो लोकसभा में या तो राज्यसभा में। ऑप्शन आपका 89 का सी सही आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 90, भारतीय संविधान के लिए प्रथम संशोधन विधेयक लाया गया था कब? तो ये जो संशोधन विधेयक लाया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे इक्यावन में लाया गया था। ऑप्शन आपका बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इसको देखिएगा, उस स्थिति में जबकि लोकसभा द्वारा पारित किसी संविधान संशोधन विधेयक को उच्च सदन ने अस्वीकार कर दिया था, बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर देखिए सिंपल सा है, ए आप इसका उत्तर हो जाएगा विधेयक अंतिम रूप से समाप्त हो जाता है। ऑप्शन आपका 91 का ए सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि संविधान का प्रथम संशोधन जो वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में पारित हुआ था निम्न में से किससे संबंधित था? निम्न में से किससे संबंधित था? तो यह आपका कुछ राज्यों में किए गए कृषि व कृषि भूमि संबंधित सुधारों के संरक्षण से। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची परिवर्धनीय हुई है, बताइए। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए प्रथम संशोधन द्वारा। क्या हो जाएगा? प्रथम संशोधन द्वारा। अगला प्रश्न है कि संविधान का तिरानवे संशोधन विधेयक संबंधित है किससे? तो इसका उत्तर आप सभी लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे 94 का ऑप्शन आपका क्या होगा? तो 94 का ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, 6 और 14 वर्ष के बीच आयु के बच्चों की निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा से। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न संविधान संशोधन में से किस एक के अंतर्गत दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बना था? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी उनहत्तरवां संशोधन। क्या हो जाएगा? उनहत्तरवां संशोधन। अगला प्रश्न है कि विधानसभा में किस दल के निर्वाचित सदस्यों के दल बदल पर निम्नलिखित में से किसने प्रतिबंध लगाया है? किसने प्रतिबंध लगाया है? तो आप सब लोग याद रखिएगा संविधान का बावनवां संशोधन कानून। ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न संविधान संशोधन में से किस एक के द्वारा पहली बार संविधान में दल बदल विरोधी प्रावधान किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बावनवां संशोधन। याद रखिएगा बावनवां संविधान संशोधन। भारतीय संविधान का 79वां संशोधन संबंधित है।
तो ये जो संबंधित है लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों के आरक्षण से। अंठानवे का सही आंसर आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या है कि भारतीय संविधान के आधारभूत संरचना के सिद्धांत का तात्पर्य पूछा गया है। इसका तात्पर्य देखा जाए तो संविधान के कुछ लक्षण ऐसे अनिवार्य हैं कि उनका निराकरण नहीं किया जा सकता है। तो इस प्रकार से इसका 99 का उत्तर आपका ए हो जाएगा। अगला और आखिरी प्रश्न हम देखेंगे यहाँ पे कि केशवानंद भारतीय केस का महत्व किस लिए है? तो सही आंसर आपका बी हो जाएगा। उच्चतम न्यायालय ने संविधान की मूल विशेषताओं को प्रतिपादित किया था। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आप सब लोग का यहाँ पे हंड्रेड क्वेश्चन समाप्त हो गया है। वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और शेयर भी कर दिया कीजिए। अगर आपको लगता है कि शेयर वगैरह करना चाहिए तो आप इसको शेयर कर सकते हैं। और मिलते हैं एक नए वीडियो में। और हो सके तो मैं आप सभी लोग का बीपीएससी का 67 का जो प्रीवियस ईयर चलाया जा रहा है एरिया का, वो भी हो सके तो मैं आज आज प्रोवाइड करा दूँ, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।